Hello friends, welcome to channel moneyinvesttalk. This is your friend Alamgir. और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और एक स्टॉक का चार्ट के बारे में, technical analysis के बारे में, फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में, जो कि KICL, जिसमें मैंने बहुत रिसेंटली एंट्री किया कुछ पाँच छः दिन पहले। इसमें आपको डेट दिख जाएगा, इसमें आपको आपको एंट्री प्राइस दिख जाएगा और बाकी चीज़ आपको एसएल वगैरह यहाँ पे दिख जाएगा। तो चलिए इसका चार्ट देखते हैं और इसमें किस तरह थिंकिंग रख के इसमें एंट्री लिया गया था उसके बारे में हम समझते हैं। अगर आपको लगे कि ये स्टॉक कैसे मिला तो आपको जैसे कि बोला कि Python में मेरा स्कैनर है जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, इससे मुझे ये सब सिग्नल बन के आता है डिफरेंट डिफरेंट कलर कोड में। तो स्कैनर के ऊपर मैंने काफ़ी सारा वीडियो बना के रखा जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वो आप देख लीजिएगा, वहाँ से मुझे मिला। तो देखिए इस स्टॉक को अगर देखेंगे तो इसका पहले फंडामेंटल सॉरी वीकली चार्ट में देख लेते। वीकली चार्ट में अगर हम देखेंगे तो हमें लगेगा कि ये स्टॉक तो काफ़ी ऊपर चला गया। That's true, ये स्टॉक काफ़ी ऊपर चला गया। तो इसलिए देखिए यहाँ पे एक लाइन लिखा हुआ, over extended stock, be careful. Okay, be careful होगा यहाँ पे, be careful about SL stop loss के बारे में, wait for VCP pattern, volume contraction pattern. Okay, लेकिन मैंने इसमें पहला एंट्री लिया कुछ छोटा क्वांटिटी में, प्रोबेबली इसके बाद और भी स्टॉक इसमें ऐड कर सकता हूँ। तो बात यह है कि ये स्टॉक अप ट्रेंड है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, राइट। अगर इसमें आप देखेंगे तो ये ऊपर ही जा रहा है, राइट, ऊपर जा रहा है, ये वीकली चार्ट में ऊपर जा रहा है। अगर इससे आप डेली चार्ट में जाएंगे तो भी आपको ये चीज़ दिख जाएगा। तो अभी बात है कि जब इस तरह अप ट्रेंड में स्टॉक चलते हैं तो डेली चार्ट में जो पैटर्न बनता है उसमें देखिए जो वीकली दिख रहा था वही डेली चार्ट में आपको यहाँ पे भी दिख रहा है, राइट। डेली चार्ट में भी अप ट्रेंड, इसको क्या कहते हैं, फ्रैक्टल एनालिसिस। वीकली में आपको जो दिख रहा है, अगर मैं डेली में भी दिखाऊँ तो आपको सेम चीज़ यहाँ से मिल जाएगा, ऐसा नहीं कि वहाँ पे अलग मिलेगा, राइट। दोनों में ही आपको अप ट्रेंड मिलेगा। अभी बात यह है कि इस अप ट्रेंड में हम अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं। अच्छा, इस अपॉर्चुनिटी में आपको जब जब कुछ दिख जाए कि यहाँ पे आप एंट्री कर सकते हो, यहाँ पे आप एग्जिट कर सकते हो, जो वाइट लाइन है, वाइट लाइन भी ठीक ठाक दिख नहीं रहा है तो इसका मैं कलर बदल के कुछ ऐसा लाइन डाल देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। ये भी ठीक ठाक नहीं दिख रहा है तो येलो लाइन कर देता हूँ, ओके। तो ये येलो लाइन आपको दिख रहा है जो फ्रैक्टल एनालिसिस कहा जाता है। अभी देखिए इस स्टॉक में अभी का जो प्राइस एक्शन है क्या करते हैं, यहाँ पे एक बेस बना रहा है, राइट, एक बेस बना रहा है। मैं ये कहूँगा यहाँ पे कि यहाँ पे जो मैंने एंट्री लिया, this is काफ़ी रिस्की एंट्री, ऐसा नहीं कि आसान एंट्री, ये रिस्की एंट्री, क्योंकि यहाँ से कभी भी एक रिट्रेसमेंट आ सकता है और मेरा स्टॉप लॉस हीट हो सकता है। लेकिन मेरे को कभी स्टॉप लॉस हीट होने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो सेम चीज़ मैंने यहाँ पे लिख के भी रखा। But if you look at it, earning growth 207%, 12% drastically कम हुआ। अगर एक किसी भी हालात में मेरा स्टॉप लॉस टच हो जाता है तो मैं इसमें रुकूंगा नहीं। लेकिन दोस्तों इसमें खरीदने का पीछे क्या कारण है? कारण एक ही है कि first of all this is up trending stock. दूसरा, यहाँ पे जो वॉल्यूम आया, ये जो वॉल्यूम एंड रैली आया, ये इसके बाद ये जो रिट्रेसमेंट आया और यहाँ पे kind of cup and handle pattern आपको दिख रहा है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, आप हेड एंड शोल्डर से अगर बोलना चाहते हो तो ये आपका शोल्डर हो गया, ये आपका हेड हो गया, फिर यहाँ पे वो ब्रेक कर रहा है, राइट। ये चीज़ आपको दिख जाएगा। जिनको कप एंड हैंडल पसंद है वो कप एंड हैंडल देख लीजिए। यहाँ से लेके ये कप हो गया, ये हैंडल हो गया और हैंडल को ब्रेक किया। तो बेसिकली हैंडल ब्रेक में मैंने एंट्री किया। देखिए इसमें VCP, flag pattern, cup and handle, head and shoulder, her type का कॉन्सेप्ट आ जाता है, लेकिन कहाँ पे कौन सा फिट होगा वो मेरा एक्सपीरियंस के थ्रू ही मैं उसमें बता सकता हूँ। ऐसा कुछ one plus one equals B ऐसा कुछ इक्वेशन मार्केट में है नहीं, आपको एक्सपीरियंस चाहिए ही चाहिए, बट इससे आप सीख सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पे एंट्री किया गया। अगर इस स्टॉक में स्ट्रेंथ है, यहाँ पे जो भी बाय किया वो लोग इसको लेके जाना चाहते हैं तो it should not touch 5800 जो मेरा स्टॉप लॉस है। अगर वो टच हो जाता है then I will be out, मुझे नहीं चाहिए इसमें रहने का, क्योंकि सिमिलर चीज़ यहाँ पे हुआ था, ऊपर गया था फिर यहाँ पे देखिए आया था। लेकिन I think ये जून वाला जो कहानी था वो इंडियन मार्केट में इलेक्शन रिजल्ट के वजह से ये फॉल था, लेकिन उसके बाद बाउंस बैक कर गया। तो हर चीज़ इसमें पॉजिटिव है, स्टॉक में ग्रोथ है, but this is not the perfect setup जो मैं पसंद करता हूँ। परफेक्ट सेटअप मैं पसंद करता हूँ इस टाइप का जो यहाँ से ब्रेकआउट आया। तो यहाँ पे ऐसा अभी भी नहीं बना, लेकिन अगर यहाँ से हायर लो बनाता है, राइट, या ऐसा हायर लो बनाता है फिर ब्रेक करते तो I will add more position. देखिए मेरा यूजुअल 3-4% पोजीशन पहला ऐड कर लेता हूँ, फिर और 5%, ऐसा धीरे धीरे पोजीशन बिल्डअप होता है। More strength stock shows and more quantity I keep adding. तो बेसिकली इसीलिए इसमें एंट्री किया गया। ये किसी के लिए एंट्री रिकमेंडेशन नहीं है, this is risky trade, तो ना ही लीजिए तो अच्छा है, और लेना ना लेना आपका अपना मर्जी है। लेकिन मेरा जो एनालिसिस है, मेरा जो सेटअप है, जो मैं देख रहा हूँ इसमें किस तरह कप हैंडल, किस तरह हेड एंड शोल्डर, किस तरह ट्रेंड, ये जो वॉल्यूम, ये सब चीज़ देखता हूँ, वो चीज़ मैंने आपको एक्सप्लेन किया। तो मैं उम्मीद करूँगा कि इसको समझ के आगे जाके आप जब चार्ट को देखेंगे तो आपका बैक ऑफ द माइंड एक थॉट प्रोसेस काम में आएगा और आपको ज़रूर हेल्प करेगा। तो दोस्तों कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, मैं आंसर करने का कोशिश करूँगा। और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.